एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इंवेस्टमेंट बैंक की स्थापना चीन में हुई जीन लाइकन इसके पहले चेर्मेन है बैंक ने तीसरी वार्षिक मिटिंग का आयोजन 26 जून 2018 को मुंबई में किया था आयोजन में बोलते हुए प्रधानमंतरी नरिंद्र मोदी ने आशा व्यक की थी और कहा था ये बैंक संपून एशिया के बहुमुखी विकास में महतुपून भूमी का निभाएंगे चीन के बाद भारत दुतिय सबसे बड़ा साजिदार और रिनी है उपरोप्त आयोजन में 87 सदस्यों ने भाग लिया था प्येम मोदी ने कहा था कि सदस्यों को रंड उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए मिलेगा एशियाई देश नियोजन वित्य सेवाओं, स्वास्थे और शिक्षा के शेत्रों में असमानताओं का सामना कर रही है इस आयोजन का उदेश है यानि थीम Financing for Infrastructure Strategy and Coordination यानि आधार भूत संगरचना के लिए धन जुटाना और तालमिल बिठाना था 26 जून 2018 तक के अपने धाई साल के कारेकाल में एक दरजन देशों को चार अरब कर्ज दे चुका है ये रण देने का आकड़ा 2025 तक 6.08 लाख करोड यानि लगभग 100 ट्रिलियन है